Good morning students, computer के इस सेकंड क्लास में आप सभी का भरपूर स्वागत है। आज हम कंप्यूटर का नेक्स्ट टॉपिक देखेंगे, जिसमें हम देखेंगे कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ कंप्यूटर। पिछली कक्षा में हमने क्या पढ़ा था? पिछली कक्षा में हमने देखा था कि कंप्यूटर का परिचय, इंट्रोडक्शन ऑफ कंप्यूटर, कंप्यूटर क्या होता है, कंप्यूटर के जनक कौन है, कंप्यूटर का फुल फॉर्म क्या है, पर, कंप्यूटर की परिभाषा क्या है और कंप्यूटर का जो परिभाषा है वो ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी के अनुसार क्या है। कंप्यूटर में हमने एनालॉग कंप्यूटर और डिजिटल कंप्यूटर को समझा था। आज हम क्या करेंगे, कंप्यूटर के परिचय में हम कंप्यूटर का क्या देखेंगे, विशेषता देखेंगे। ये हमारा एक इंट्रोडक्शन क्लास है। धीरे-धीरे हम जब बढ़ते जाएंगे तो चीजों को डीप में पढ़ते जाएंगे। चलिए, पहला जो कंप्यूटर की विशेषता है वो क्या है आपका? पहली विशेषता है स्पीड, कंप्यूटर की गति। देखिए, कंप्यूटर की जो गति होती है वो क्या होती है, बहुत ही तीव्र होती है, तेज होती है। ये सारे काम को क्या करता है, सेकेंडों में करता है। इधर ध्यान दीजिएगा, कंप्यूटर एक सेकेंड में, कंप्यूटर एक सेकेंड में लाखों गणनाएं क्या कर सकता है, कर सकता है। आप सोच सकते हैं एक सेकेंड, एक सेकेंड कितना होता है, पल भर में, मतलब आप हल्का सा ऐसे किए और ये क्या करता है, उतने ही पल में लाखें लाखों गणनाओं को क्या करता है, कंप्लीट कर लेता है। किसी मनुष्य द्वारा जो काम, यहाँ पर एक लिखा हुआ है कि किसी मनुष्य द्वारा पूरे साल में किए जाने वाले कार्य को कंप्यूटर क्या करता है, कुछ ही सेकंड में कर सकता है। देखिए, आप देखते होंगे एक क्रांति आई थी, तो वो क्रांति किसके कारण हुई थी, इन्हीं कंप्यूटर के कारण हुई थी। जो काम करने में सालों लग जाते थे, कई दिन, दिन लग जाते थे, अब वो काम कंप्यूटर क्या कर रहा है, कुछ सेकंड में ही कंप्लीट कर ले रहा है। तो ये हमारे कंप्यूटर की स्पीड की बात रही। कुल मिला के कि कंप्यूटर की जो स्पीड होती है वो इतनी अधिक होती है कि ये सेकंडों में ही सारे काम को कर लेता है। और कितने दिनों का काम, लगभग एक सा, एक साल का काम ये क्या करता है, सेकंडों में ही कंप्लीट कर लेता है। अब देखिए कंप्यूटर की स्पीड, यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं, ध्यान दीजिएगा। ये तो नॉर्मल स्पीड रहा कि कंप्यूटर की स्पीड जो होती है वो मनुष्य से कई गुना अधिक होती है। अब रही बात हमारे कंप्यूटर प्रोसेसर की स्पीड को किससे मापा जाता है, तो याद रखिएगा कि हमारे कंप्यूटर प्रोसेसर के स्पीड को हर्ट्ज से नापा जाता है। यहाँ से सवाल बनते हैं। ये आपका पहला पॉइंट हो गया। दूसरा पॉइंट ध्यान दीजिएगा, वर्तमान समय में कंप्यूटर नैनो सेकेंड में क्या करता है, गणनाएं कर सकता है। ये इसकी स्पीड की बात कर रहे हैं कि आप इमेजिन नहीं कर सकते, आपकी पलक झपकते ये सारे काम को क्या कर लगता, कर लेता है, सेकेंडों में ही कर लेता है।
कंप्यूटर की गति को एक सेकंड में प्रोसेस किए गए निर्देशों की संख्या के आधार पर नापा जाता है। ये आपका क्या हो गया, थर्ड पॉइंट हो गया, ये आपका सेकंड पॉइंट हो गया। फर्स्ट पॉइंट आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है, यहाँ से सवाल बनते हैं कि कंप्यूटर प्रोसेसर के स्पीड को किससे मापा जाता है या किससे नापते हैं, तो याद रखिएगा हर्ट्ज से। इसको हम हर्ट्ज भी कहते हैं या हर्ट्ज भी कहते हैं। तो हमने यहाँ क्या देखा कि यहाँ पास ये जो पॉइंट है ये आपका सबसे इंपॉर्टेंट है कि कंप्यूटर प्रोसेसर के स्पीड को किससे नापा जाता है, तो आपके हर्ट्ज से नापा जाता है। वर्तमान में नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा, वर्तमान में कंप्यूटर एक सेकंड में 10 लाख से भी अधिक निर्देशों को क्या कर सकता है, प्रोसेस कर सकता है। इसकी स्पीड इतनी अधिक होती है कि ये मिलियन भर के कामों को क्या कर सकता है, कुछ ही सेकंड में कंप्लीट कर सकता है। अतः कंप्यूटर की गति को अगर कंप्यूटर प्रोसेसर की स्पीड को बोले तो आप क्या बोलेंगे, तब आप हर्ट्ज बोलेंगे। अगर लेकिन अगर कंप्यूटर की सिंपली स्पीड को सिंपल स्पीड बोले, कंप्यूटर की स्पीड को बोले तो उसको किससे मापा जाता है, मिलियन इंस्ट्रक्शंस पर सेकेंड से। इस चीज को ध्यान रखिएगा कि अगर आपके कंप्यूटर प्रोसेसर की स्पीड की बात करें तो आप इस पे टिक करेंगे, लेकिन अगर वो कंप्यूटर की स्पीड की बात करें तो आप किस पर टिक करेंगे, मिप्स पर या एम आई पी एस, जिसका फुल फॉर्म होता है मिलियन इंस्ट्रक्शंस पर सेकेंड, क्योंकि ये मिलियन भर का काम कब कर लेता है, आपके पर सेकेंड में ही कर लेता है, इसीलिए इसकी गति को किससे, किससे नापा जाता है, आपके मिप्स से। आपका नेक्स्ट जो क्वालिटी है कंप्यूटर में, स्वचालित मींस ऑटोमेशन। इसमें क्या होता है, ऑटोमेशन की क्वालिटी पाई जाती है। कैसे? अब कंप्यूटर एक ऐसा मशीन है जो अपने सारे काम को क्या करता है, स्वयं करता है। सिर्फ इसे मनुष्य के एक निर्देश की जरूरत होती है। ये निर्देशों के अनुसार आप जैसा इसे निर्देश देंगे ये सारे काम क्या करेगा, खुद ब खुद कंप्लीट करेगा। तो इसमें सेकंड क्वालिटी क्या होती है, स्वचालित होता है, ये स्वयं अपना सारा काम करता है, स्वयं से चलता है। यह एक स्वचालित मशीन भी है, यह बहुत सारे कार्यों को बिना इंसानी हस्तक्षेप के कर सकता है। आप केवल एक छोटा सा निर्देश दे देंगे ना तो ये क्या करेगा, इसमें कई ऐसे सॉफ्टवेयर होते हैं, इसे इस तरह डिजाइन किया जाता है इस मशीन को कि ये क्या करता है, अपने सारे काम खुद से कर लेता है। कभी-कभी आपको कुछ करना ही नहीं पड़ता है, कभी-कभी क्या मैक्सिमम केसेस में ये सारे काम खुद से करता है। स्वचालिता इसकी बहुत बड़ी खूबी है। स्पीड तो है ही इसमें, नो डाउट, ये मिलियंस काम को क्या करता है, पर सेकंड में कर देता है। लेकिन इसमें स्वचालिता क्यों? क्योंकि आप देखते होंगे कि ये बहुत सारे काम खुद ब खुद करता है, आपको ज्यादा इसमें क्या नहीं करना पड़ता है, आपको इंटरफेयर नहीं करना पड़ता है।
नेक्स्ट जो इसकी क्वालिटी है, तीसरी क्वालिटी इसकी क्या है? तीसरी क्वालिटी है क्या है? कम्युनिकेशन। बिल्कुल, आप कंप्यूटर के जरिए क्या करते हैं? मेल में बात करते हैं, आप मैसेज के थ्रू बात करते हैं, आप जितना भी ऐप यूज कर रहे हैं, चाहे व्हाट्सअप हो, ट्विटर हो, इंस्टाग्राम हो, और आपका जितना भी ऐप है, आप किसके जरिए बात कर रहे हैं? इसी कंप्यूटर के कारण ही क्या हो पा रहा है? पॉसिबल हो पा रहा है। तो तीसरी क्वालिटी क्या है? कम्युनिकेशन में कंप्यूटर हमारा बहुत बड़ा हेल्प करता है। एक कंप्यूटर मशीन अन्य इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसों से भी बातचीत कर सकता है। यह नेटवर्क के जरिए अपना डाटा का आदान प्रदान भी आसानी से कर सकता है। अगली जो क्वालिटी है इसमें क्या क्वालिटी है कि ये त्रुटि रहित कार्य करता है, मतलब इसमें आपको त्रुटियां देखने को नहीं मिलेगी। मनुष्य क्या करता है? गलतियां करता है, वो इसकी क्या है, एक नेचुरल प्रवृत्ति है कह सकते हैं। लेकिन कंप्यूटर में ऐसी क्वालिटी नहीं होती है, वो बिना कोई गलती किए काम करता है। अगर आप उसको जो भी निर्देश देंगे उसी निर्देश के अनुसार क्या करेगा, अपने सारे काम को वो निष्पादित करेगा, उसे कंप्लीट करता है वो। कंप्यूटर की गणनाएं लगभग क्या होती है? त्रुटि रहित होती है। गणना के दौरान अगर कोई त्रुटि पाई भी जाती है तो वह प्रोग्राम या डाटा में मानवीय गलतियों के कारण होती है। किसकी? मानवीय गलती के कारण। कुल मिला के कि अगर आपके कंप्यूटर में बाय द वे कोई मिस्टेक देखने को मिल रहा है तो वो क्या होगी? आपकी स्वयं की त्रुटि होगी, अर्थात मानवीय त्रुटि। अगर मानव ने ही उसमें कुछ क्या किया है, अगर वो धोखे से डिलीट कर दे रहा है या कुछ उसमें वायरस चला जा रहा है, तो उसके कारण हमें क्या देखने को मिलती है? त्रुटियां देखने को मिलती है। लेकिन कंप्यूटर की जो अपनी क्वालिटी है वो क्या है कि ये त्रुटि रहित होता है, मतलब इसमें कोई गलतियां नहीं देखने को मिलेंगी आपको। अगर डाटा और प्रोग्राम सही है तो कंप्यूटर हमेशा सही परिणाम ही देता है। याद रखिएगा कि अगर आप डाटा और प्रोग्राम उसको सही तरीके से रखते हैं तो कंप्यूटर भी सही आपको क्या देगा, आपको परिणाम देगा। कभी-कभी वायरस के कारण भी कंप्यूटर में त्रुटियां आ जाती है, ये मेन रीजन है। आप देखते होंगे कभी-कभी क्या करने लगता है, हैंग करता है, वो काम नहीं करता, तो उसका कारण क्या होता है मेनली, उसका कारण मेनली आपका वायरस होता है। क्या होता है इसमें, परमानेंट स्टोरेज होता है। अगर आप क्या कर रहे हैं, इसमें कोई चीज को स्टोर करके रख रहे हैं, आप देखते होंगे अगर आपको कोई म्यूजिक स्टोर करना है तो उसके लिए आप एक परमानेंट क्या बनाते हैं, फाइल बनाते हैं, एक ऐप में करते हैं, वीडियोस को सेव करके रखते हैं, अपने डॉक्यूमेंट्स को सेव करके रखते हैं। तो इसमें क्या होता है, परमानेंट स्टोरेज की क्षमता होती है, जब तक कि आप उसे क्या नहीं कर देते, स्वयं से डिलीट नहीं कर देते, स्वयं से क्या नहीं कर देते, हटा नहीं देते। तो इसमें परमानेंट स्टोरेज होती है, ये खुद से कभी कोई चीजों को डिलीट नहीं करता या उसे बाहर नहीं करता जब तक आप उस पर हस्तक्षेप नहीं करेंगे।
कंप्यूटर में प्रयुक्त मेमोरी डाटा सूचना निर्देशों के स्थायी भंडारण के लिए प्रयोग किया जाता है। चूंकि कंप्यूटर में सूचनाएं इलेक्ट्रॉनिक तरीके से संग्रहित की जाती है, अतः सूचना के समाप्त या नष्ट होने की संभावना कम रहती है। मैंने आपको बताया कि जब तक आप क्या नहीं करेंगे, स्वयं से इसे क्या नहीं करेंगे, हस्तक्षेप नहीं करेंगे इस पे, तब तक आपकी चीजें यहाँ से बाहर नहीं जाएंगी या डिलीट नहीं होंगी। तो इसकी जो नेक्स्ट क्वालिटी हो गई वो क्या है आपका, परमानेंट स्टोरेज। इसमें परमानेंट स्टोरेज की भी क्षमता या कैपेसिटी पाई जाती है। हमने पहले क्या देखा, देखिए एक बार हम लोग फिर कर लेते हैं, हमने क्या क्या इसकी विशेषताएं देखी। पहली विशेषता ये थी गति। कंप्यूटर की जो गति होती है वो बहुत ज्यादा तीव्र होती है, अधिक होती है। ये जो काम मनुष्य साल भर में करता है वो काम ये क्या करता है, कुछ ही सेकेंडों में कर देता है। तो ये इसकी क्वालिटी हो गई। स्पीड, इसका जो कंप्यूटर के क्या है, हमने देखा था किससे मापा जाता है, तो याद रखिएगा कंप्यूटर की स्पीड को किससे मापा जाता है, तो उसे आपके मिप्स से मापा जाता है। इसका फुल फॉर्म भी याद रखिएगा, यहाँ से आता है। तो ये हमने गति के बारे में देखा। दूसरा हमने क्या देखा था कि कम्युनिकेशन, इसके जरिए हम क्या करते हैं, मेल में बातें करते हैं, और आप जो भी यूजर्स यूज कर रहे हैं किसके जरिए कर रहे हैं, आप कंप्यूटर के जरिए कर रहे हैं। तीसरी क्षमता हमने क्या देखा था, तीसरी क्षमता हमने देखा था कि इसमें क्या होता है, गलतियां नहीं होता है, ये गलतियां नहीं करता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वालिटी हमने क्या देखा था कि ये परमानेंट स्टोरेज रखने की काबिलियत रखता है। तो हमने चार क्वालिटीज देखे इसके। अब नेक्स्ट देखते हैं, हमने चार क्वालिटीज देखी। आपका जो पांचवा क्वालिटी है वो क्या है, जल्द निर्णय लेने की क्षमता। इसमें क्या होता है, क्विक डिसीजन। ये जल्दी से ही क्या करता है, डिसीजन लेता है, इसलिए इसमें छठवीं क्वालिटी क्या होती है आपके, क्विक डिसीजन की होती है, जल्दी डिसीजन लेता है। अगर आप इसमें कोई चीज को सर्च कर रहे हो या कोई चीज आप इसको इनपुट के जरिए निर्देश दे रहे हो तो वो तुरंत क्या करता है, आउटपुट के जरिए आपको रिजल्ट देता है। अच्छा, यहाँ पर एक वर्ड यूज हुआ इनपुट और आउटपुट। क्या होता है इनपुट? इनपुट वो होता है जिसके जरिए आप क्या करते हैं, कंप्यूटर को निर्देश देते हैं। आउटपुट क्या होता है? आउटपुट वो होता है जो कंप्यूटर लिए गए निर्देश को क्या करता है, आपको उस निर्देशों के बहाने से परिणाम देता है। मान लीजिए आपने कंप्यूटर को कोई निर्देश दिया, कोई काम दिया, तो वो क्या करता है, आपको रिजल्ट देता है। तो ये रिजल्ट ही आपका क्या कहलाएगा, आउटपुट कहलाएगा। ठीक है, और ये आपका इनपुट कहलाएगा। कंप्यूटर परिस्थितियों का विश्लेषण, यहाँ पर एक वर्ड यूज हुआ है विश्लेषण। विश्लेषण का मतलब क्या होता है कि कंप्यूटर क्या करता है, अगर आप उसे कोई निर्देश देते हैं इनपुट के जरिए, तो विश्लेषण मीन्स वो पहले क्या करता है, जानकारी को छोटे-छोटे टुकड़ों में बांटता है, फिर वो कंक्लूजन तक पहुंचता है। जो आपका निष्कर्ष होता है, निष्कर्ष के जरिए वो आपको क्या करता है, परिणाम देता है या रिजल्ट देता है। ये रिजल्ट ही आपका आउटपुट कहलाता है। तो कंप्यूटर क्या करता है, कंप्यूटर आपकी परिस्थितियों का विश्लेषण कर पूर्व में दिए गए निर्देशों के आधार पर तीव्र निर्णय लेने की क्षमता रखता है। मान लीजिए आपने कोई चीज गूगल में सर्च किया, मान लीजिए आपने क्या सर्च किया, आपने सर्च किया कि कंप्यूटर के प्रकार, तो वो तुरंत क्या करेगा, आप जो सर्च करेंगे उसका विश्लेषण करेगा, एक प्रोसेस होगी, उसके बाद तुरंत वो क्या करेगा, क्विक डिसीजन लेगा और आपको कंप्यूटर का जो प्रकार होगा वो तुरंत आपको स्क्रीन में शो कर देगा। तो ये क्या होते हैं, इसमें क्विक डिसीजन की क्षमता होती है। अच्छा, इसमें क्विक डिसीजन की क्षमता होती है, इतनी सारी क्वालिटीज होती है, तभी तो बड़ी-बड़ी फैक्ट्रियों में आप देखते होंगे, कंपनियों में, इंडस्ट्रीज में, हॉस्पिटल में, इवन आपको अंतरिक्ष में भी इसका काम देखने को मिल रहा है। इसी कारण सारे काम इतना इजी वे पे कंप्लीट किया जा रहा है। तो ये हमारे कंप्यूटर की क्या है, क्वालिटीज है, जिसके कारण हमारा काम क्या हो रहा है, बहुत आसान हो रहा है। इसमें क्या होती है, विविधता भी पाई जाती है। क्यों विविधता पाई जाती है? क्योंकि कंप्यूटर की सहायता से विभिन्न प्रकार के कार्य क्या होते हैं, संपन्न किए जा सकते हैं। आधुनिक कंप्यूटरों में अलग-अलग तरह के कार्य एक साथ करने की क्या होती है, क्षमता होती है। कहने का मतलब ये है कि इसमें विविधता एक नया क्वालिटी है। विविधता का मतलब, मतलब ये है कि जो हमारा कंप्यूटर है वो एक साथ विभिन्न विभिन्न प्रकार के डिफरेंट डिफरेंट कामों को एक साथ रखने की क्या करता है, करने की काबिलियत रखता है। तो इसका जो नेक्स्ट क्वालिटी है वो, क्वालिटी है वो क्या है आपका, विविधता। पुनरावृत्ति भी इसमें पाई जाती है। क्यों? क्योंकि अगर आप कंप्यूटर को आदेश देंगे तो वो एक ही तरह के कार्य को बार-बार करेगा। कैसे करेगा? अगर आप एक ही काम को उसको बार-बार करने को बोलेंगे तो वो बार-बार करेगा। देखिए, जो नॉर्मल हम ह्यूमंस होते हैं ना, अगर हम एक ही काम को दो या तीन बार से करें, इवन चार या पांच बार करें, तो हम बहुत बोर हो जाते हैं। मतलब फिर हम मेंटली ऐसे हो जाते हैं कि नहीं, अब हमसे नहीं हो पाएगा, हम स्ट्रेस में आ जाते हैं। लेकिन कंप्यूटर में क्या काबिलियत होती है कि अगर आप इसे ना हजार बार भी वही काम को देंगे तो वो उतनी ही स्पीड से, उतनी ही एनर्जी से क्या करेगा, आपको तुरंत रिजल्ट देगा। तो ये इसकी जो क्वालिटी है वो क्या है, पुनरावृत्ति की है। यहाँ देखिएगा, कंप्यूटर को आदेश देकर एक ही तरह के कार्य को बराबर बार-बार समान विश्वसनीयता और तीव्रता से कराया जा सकता है। तभी तो इतने ज्यादा रिसर्च होते हैं। मनुष्य के मन में जितने सवाल होते हैं वो एक ही, एक ही काम के जरिए क्या करता है, आंसर तक पहुंचने का प्रयास करता है। और ये आंसर तक पहुंचाने का कार्य कौन करता है, आपका कंप्यूटर ही करता है। वो कई रिसर्च करता है, कई सालों तक, कई महीनों तक। तो वो क्या करता है, एक ही काम को बार-बार कर रहा है। और ये कंप्यूटर क्या होता है, बोर नहीं होता है। ये बड़े ही एनर्जी और स्पीड के साथ, क्योंकि इसमें ऐसा, इसकी क्या कह सकते हैं, स्ट्रक्चर ही ऐसा है कि ये कभी बोर नहीं होता है। ये एक ही काम को क्या करता है, पुनरावृत्ति करने की क्या रखता है, कैपेसिटी रखता है या काबिलियत रखता है।
नेक्स्ट जो इसकी क्वालिटी है वो स्फूर्ति की है। अब स्फूर्ति का मतलब क्या है? स्फूर्ति का मतलब ये है कि कंप्यूटर एक मशीन होने के कारण मानवीय दोषों से क्या है, रहित है। इसे थकान तथा बोरियत महसूस नहीं होती है और ये हर समान क्षमता से क्या करता है, कार्य करता है। ठीक है, ये क्लियर हो गया। ये वही है, पुनरावृत्ति में हमने क्या पढ़ा कि ये किसी भी काम को करते वक्त बोर नहीं होता है, ये उतनी एनर्जी और टाइम के साथ काम को करता है। स्फूर्ति का मतलब यहाँ से क्या है आपका, अ, समान वेग से करता है, उतनी ही स्फूर्ति मतलब होता है एक तीव्रता या एनर्जी के साथ। तो ये इसकी क्वालिटी है कि ये कभी क्या करता है, अपने काम में बोरियत महसूस और थकान महसूस नहीं करता है। इसमें अगर आप फोन को फुल चार्ज कर रहे हैं या अपने कंप्यूटर को चार्ज करके रखे हैं, उसमें प्रॉपर देखिए, जब तक उस कंप्यूटर का क्या नहीं, नहीं हो जाता, बैटरी खत्म नहीं हो जाता या कुछ प्रॉब्लम नहीं आता। अगर वो प्रॉब्लम आ रहा है तो वो किसके कारण है, आपकी मानवीय त्रुटि के कारण है या वायरस के कारण है। बाकी इसकी खुद की क्षमता ऐसी है कि ये कंटिन्यू, कंटिन्यू काम को कंप्लीट कर सकता है, एक ही काम को बार-बार कर सकता है पूरी स्फूर्ति के साथ और पूरी पुनरावृत्ति के साथ। तो ये इसकी क्वालिटी हो गई। नेक्स्ट जो क्वालिटी है वो है इसकी गोपनीयता। ये सिक्योरिटी, सिक्योरिटी को बनाए रखने में क्या करता है, आपकी मदद करता है। आप सिक्योरिटी कैसे, अब देखिए आपकी कोई चीजें सिक्योर कैसे रहती हैं, कंप्यूटर के थ्रू। आप देखते होंगे आप फोन वगैरह यूज करते हैं तो आपको प्रॉपर क्या होता है, हर चीज में पासवर्ड डालने को मिलता है और वो पासवर्ड क्या होता है आपका बहुत स्ट्रांग होता है और आपका पासवर्ड तो और ज्यादा स्ट्रांग हो गया, आपके फिंगरप्रिंट्स लगते हैं, आपका फेस होता है। तो ये सब क्या है, ये आपकी सिक्योरिटी को, आपकी गोपनीयता को क्या करता है, बनाए रखने की भी काबिलियत रखता है। चाहे वो कैसा भी डाटा हो, कुछ भी हो, ये हर चीज में क्या रखता है, गोपनीयता को बनाए रखता है। इसकी गोपनीयता तब तक बाहर नहीं आएगी जब तक कि आप इसमें स्वयं से इंटरफेयर नहीं करेंगे या कोई दूसरा व्यक्ति इसमें इंटरफेयर नहीं करेंगे। तो गोपनीयता भी इसकी बहुत बड़ी क्वालिटीज है। इसीलिए हम क्या करते हैं, बड़े-बड़े डाटा को, जितने भी इंफॉर्मेशन होते हैं उसे हम सुरक्षित रख पाते हैं। किसके कारण, इसकी गोपनीयता के कारण। पासवर्ड, पासवर्ड के प्रयोग के द्वारा कंप्यूटर के कार्यों को गोपनीयता बनाया जा सकता है। पासवर्ड के प्रयोग से कंप्यूटर में रखे डाटा और कार्यक्रमों को केवल पासवर्ड जानने वाला व्यक्ति ही देख या बदल सकता है। इसके अलावा कुछ हैकर्स होंगे, वो ही क्या कर सकते हैं, आपके पासवर्ड के साथ छेड़खानी कर सकते हैं। कुल मिला के कहने का मतलब ये है कि जब तक कोई दूसरा व्यक्ति आपके पासवर्ड को हाथ नहीं लगाएगा, जब तक उसे वो चेंज करने का प्रयास नहीं करेगा, तब तक आपका जो इंफॉर्मेशन रहेगा वो गोपनीय रहेगा।
अच्छा, जो हैकर भी होते हैं ना, उन्हें भी पासवर्ड पता होता है। यहाँ पर एक वर्ड लिखा हुआ है कि केवल पासवर्ड जानने वाला व्यक्ति ही देख या बदल सकता है। हैकर्स लोगों को क्या होता है, नॉलेज होता है, इसलिए वो इसे चेंज कर सकते हैं। बाकी ये खुद से कभी कुछ गड़बड़ नहीं करता है। तो इसमें क्या होती है, गोपनीयता होती है। अगली जो क्वालिटी है इसमें क्या होती है, कार्य की एक रूपता होती है, यूनिफॉर्मिटी ऑफ वर्ड। बार बार तथा लगातार एक ही कार्य करने के बावजूद कंप्यूटर के कार्य की गुणवत्ता पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। ये इसकी नेक्स्ट क्वालिटी है। मतलब इसमें क्या होता है, एक रूपता पाई जाती है। आप एक ही काम को हजार बार करा लें, इसके काम में चेंजेस नहीं आएगा। ये एक रूप होकर क्या करेगा, आपके कार्यों को संपादित करेगा या समाप्त करेगा। अगली जो क्वालिटी है ये क्या है, हमारे नेचर का फ्रेंड है। कैसे फ्रेंड है ये, क्योंकि पेपरलेस होता है। इसमें ना पेपरलेस होगा तो सिंपल सी बात है, हमारे पे, जो पेप, पेपर मीन्स आपके पेड़ों पेड़ों की कटाई नहीं होगी। इसीलिए इसे प्रकृति का दोस्त कहा जाता है, क्योंकि ये चीजों को क्या करता है, आपको स्क्रीन के थ्रू दिखाएगा। आप लोग देखते होंगे आप पीडीएफ के थ्रू चीजों को पढ़ रहे हैं, मतलब सॉफ्ट कॉपी। कंप्यूटर में ये क्वालिटीज होती है कि आपको क्या करेगा, सॉफ्ट कॉपी के रूप में चीजें प्रोवाइड करेगा। जब ये सॉफ्ट कॉपी हार्ड कॉपी में आएगा, ऐसे समझ लीजिए इसे कि यहाँ पर एक वर्ड लिखा है कंप्यूटर प्रकृति का दोस्त। कैसे है आप कंप्यूटर का दोस्त? अब मान लीजिए आप मुझे देख रहे हैं, किस पे, स्क्रीन पर देख रहे हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है, वो आपको क्या मिल जाएगा, एक पीडीएफ के रूप में, सॉफ्ट कॉपी के रूप में मिल जाएगा। तो ये क्या कर रहे हैं, इसे किसी भी पेज की, पन्ने की जरूरत नहीं है ना, तो इसीलिए क्या है, प्रकृति का दोस्त है, क्योंकि इसके लिए इसको मतलब ये बिना पेज के भी, पेड़ के भी काम कर सकता है। जरूरी नहीं है कि पेड़ काटना ही पड़ा, क्योंकि ये एक क्या है, एक प्रकार का डिजिटल कंप्यूटर है। यहाँ ध्यान दीजिएगा, कंप्यूटर अपना कार्य करने के लिए कागज का इस्तेमाल नहीं करता है। डाटा का भंडारण करने के लिए भी कागजी दस्तावेज नहीं बनाने पड़ते हैं। इसलिए कंप्यूटर अप्रत्यक्ष रूप से प्रगति के रक्षक होते हैं और इसे लागत में भी कमी आती है। यहाँ पर का मतलब वही है कि जो हमारा कंप्यूटर है वो कार्य करने के लिए, कंप्यूटर को कार्य करने के लिए आपका इलेक्ट्रिसिटी की जरूरत होगी, लेकिन आपके कागज की जरूरत नहीं होगी। और कागज की जब जरूरत नहीं होगी तो सिंपल सी बात है कि हमारे पेड़ों की कटाई नहीं होगी। पेड़ों की कटाई नहीं होगी तो ये इनडायरेक्टली क्या होगा, हमारे प्रकृति का मित्र होगा, हमारे प्रकृति का दोस्त होगा। अगली क्वालिटी क्या है हमारे कंप्यूटर की? अगली क्वालिटी है, ध्यान दीजिएगा इधर, ये क्लियर हो गया ना, प्रकृति का दोस्त। क्यों? क्योंकि ये सारे काम क्या करता है, डिजिटल माध्यम से करता है।
विश्वसनीय होता है ये। क्यों विश्वसनीय होता है? क्योंकि यह एक भरोसेमंद होता है और विश्वसनीय इसलिए होता है क्योंकि इस पूरे विश्व के लोग इस पे क्या करते हैं, भरोसा करते हैं और इस पे काम करते हैं। आप विश्व का कोई भी क्या देख लीजिए, कंट्री देख लीजिए, हर कंट्री क्या कर रहा है, इस पर भरोसा करता है और इस पे काम करता है। तो ये इसकी क्वालिटी है। इसका जीवन बहुत अधिक क्या होता है, लंबा होता है, मतलब ये बहुत लंबे समय तक काम कर सकता है। इसके सहायक उपकरणों को आसानी से पलटा और रखरखाव किया जा सकता है इजीली। जो आपके हार्डवेयर आपको देखने को मिलेंगे, आपको सॉफ्टवेयर के अंदर चीजों को चेंज करने का ऑप्शन मिलता है। तो ये क्या करता है, आसानी से आप चीजों में क्या कर सकते हैं, हेर फेर कर सकते हैं, किसमें, आपके कंप्यूटर में। इसलिए क्या होता है, विश्वसनीय होता है। अगली जो क्वालिटी है वो क्या क्वालिटी है, अगली क्वालिटी है कि ये बहुप्रतिभाशाली होता है। मतलब इसमें क्या होता है, ये मल्टीपल कार्यों को एक साथ करता है, मल्टीपर्पस हो सकता है। अब कैसे देखिए, जैसे एक ही टाइम पे आप क्या कर रहे हैं, कंप्यूटर में गाना सुन रहे हैं, एक ही टाइम पे आप क्या कर रहे हैं, आप डॉक्यूमेंट्स का काम कर रहे हैं, आप पीपीटी बना रहे हैं, आप पावर पॉइंट पे काम कर रहे हैं, मतलब आप कोई भी काम क्या कर रहे हैं, आप मेल भी भेज रहे हैं, आप व्हाट्सएप भी चला रहे हैं, उस पर मूवी भी देख रहे हैं, तो आप कितने सारे काम को क्या कर रहे हैं, एक साथ कर रहे हैं। तो इसमें क्या होता है, ये बहुप्रतिभाशाली होता है। मतलब कंप्यूटर का एक ही उद्देश्य नहीं होता है। जैसे आप देखते होंगे कि कई चीज ऐसे होते हैं जिसका उद्देश्य एक ही काम के लिए होता है, लेकिन जो हमारा कंप्यूटर है ना, वो कई उद्देश्यों के साथ काम करता है। आप मेडिकल फील्ड में देखते हैं, आप इंजीनियरिंग फील्ड में देखते होंगे, आप एजुकेशन फील्ड में देखते होंगे, आप सैटेलाइट के काम में देखते होंगे, इसके अलावा बैंक के काम में। तो ये क्या होता है, इसके बहुत सारे उद्देश्य होते हैं, ये बहुत सारे काम को क्या करता है, करने की काबिलियत रखता है। इसीलिए क्या होता है, ये, ये बहुप्रतिभाशाली होता है। यह कंप्यूटर एक बहुउद्देश्य मशीन है। यह गणना करने के अलावा अनेक उपयोगी कार्य करने में सक्षम होता है। इसके द्वारा हम टाइपिंग, दस्तावेज, रिपोर्ट, ग्राफिक, वीडियो, मेल भेजना आदि सभी जरूरी काम कर सकते हैं। तो ये हमारे कंप्यूटर की क्या हो गई, एक अच्छी क्वालिटी हो गई, क्या आपकी बहुप्रतिभाशाली। तो हमने क्या देखा कि कंप्यूटर की विशेषताएं में कि कंप्यूटर की गति बहुत अच्छी होती है, यह प्रतिभाशाली होता है, यह एक काम को बहुत सारे एक आ, मतलब एक काम को एक ही टाइम पे कर सकता है, ये बोर नहीं होता है, इसमें एक रूपता पाई जाती है। और क्या क्वालिटीज देखी हमने, और क्वालिटीज हमने देखा कि कंप्यूटर में कम्युनिकेशन का काम होता है, आप कंप्यूटर के थ्रू कम्युनिकेट कर सकते हैं। तो इस तरह के काम क्या होते हैं, कंप्यूटर में होते हैं, ये सारे काम को एक साथ कर सकता है। चलिए, ये तो हो गए कंप्यूटर की विशेषताएं। हर किसी की एक सीमा होती है, तो हमारे कंप्यूटर की भी अपनी कुछ सीमाएं हैं। अब देखते हैं हम कंप्यूटर की सीमाएं, लिमिटेशंस ऑफ कंप्यूटर।
चलिए, सबसे पहला होता है इसकी जो सीमा है ना, ये बुद्धिहीन होता है। हमने देखा कि ये एक प्रकार का क्या मशीन है, ये एक प्रकार का स्वचालित मशीन है। लेकिन स्वचालित मशीन तो है, ये खुद से सारे काम करता है, लेकिन किसके निर्देशों के अनुसार? एक मनुष्य के निर्देश के अनुसार। अगर कोई मनुष्य इसको निर्देश ना दे तो ये अपने काम को स्टार्ट भी नहीं कर पाएगा। इवन अगर आप देखते हैं कि अगर आपको भूख लगी तो आप स्वयं से खाना खा सकते हैं, लेकिन कंप्यूटर में ये क्वालिटी नहीं होती है। अगर इसका बैटरी लो हो रहा है या कुछ दिक्कतें आ रही हैं तो ये स्वयं से खुद को नहीं बना पाएगा, जब तक कि आप क्या नहीं करेंगे, इसकी मदद नहीं करेंगे। कुल मिला के बिना मनुष्य के या बिना किसी इंसानी हस्तक्षेप के ये किसी काम का नहीं है। तो ये क्या है, एक प्रकार का बुद्धिहीन प्राणी है कह सकते हैं। प्राणी इसलिए क्योंकि जो बुद्धिहीन प्राणी होते हैं वो किसी काम के नहीं होते हैं, तो इसलिए इसे बुद्धिहीन प्राणी कहा गया है, क्योंकि इसका खुद का सेंस, खुद का माइंड नहीं होता है। ये बिना आपके किसी काम को नहीं कर सकता जब तक कि आप क्या ना दे, इसे निर्देश ना दे। कंप्यूटर में स्वयं की सोचने की और निर्णय लेने की क्षमता नहीं होती है, यह केवल दिए गए निर्देशों के अंदर ही कार्य कर सकता है। यही कारण है कि इसे क्या कहा गया है, बुद्धिहीन कहा गया है। तो ये इसकी क्या हो गई, पहली सीमा हो गई। दूसरी सीमा क्या है इसकी, दूसरी सीमा है इसकी खर्चीला। हमारा जो कंप्यूटर होता है ना वो खर्चीला होता है, इसे हर कोई परचेस नहीं कर सकता क्योंकि ये बहुत ज्यादा कॉस्टली होता है, महंगा होता है, इसका जो रेंज होता है वो अधिक होता है, इसलिए क्या होता है, एक्सपेंसिव होता है, ये महंगा होता है। कंप्यूटर के हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर ही इतने महंगे आते हैं कि आप इसे परचेस नहीं कर सकते हैं। जो सामान्य व्यक्ति होता है ना, जो कह सकते हैं जो आर्थिक रूप से थोड़ा वीक होता है, तो वो कंप्यूटर परचेज नहीं कर सकता है, क्योंकि वास्तव में इसका जो हार्डवेयर है, हार्डवेयर क्या होता है, हार्डवेयर वो होता है जिसे आप आंखों से देख सकते हैं और छू सकते हैं। और सॉफ्टवेयर, सॉफ्टवेयर क्या है, जो आपके स्क्रीन में हमें देखने को मिलता है। ये कुछ वेबसाइट्स वगैरह होते हैं, ऐप्स वगैरह होते हैं, वीडियोस, वीडियोस होते हैं, वीडियो गेम्स होते हैं, सॉन्ग्स होते हैं, तो आप इसे सिर्फ देख सकते हैं, छू नहीं सकते हैं। मेल वगैरह हो गया, व्हाट्सएप की जो मैसेज है, क्या आप इन्हें प्रॉपर बाहर निकाल कर वो कर सकते हैं, टच कर सकते हैं? नहीं कर सकते, आप सिर्फ इसे स्क्रीन से देख सकते हैं। तो ये सब क्या आपके सॉफ्टवेयर है, ये सब क्या होते हैं, काफी महंगे होते हैं तथा इन्हें समय समय पर आवश्यकता अनुसार परिवर्तित करना पड़ता है। कभी-कभी कुछ हार्डवेयर खराब हो गया, कुछ इस समय दिक्कतें आ गई, हमारे सॉफ्टवेयर में कुछ वायरस आ गया, तो ये सब क्या है, कंप्यूटर की कुछ सीमाएं हैं, कुछ प्रॉब्लम्स हैं। तो पहली सीमा हमने क्या देखा, पहली सीमा हमने देखा कि ये क्या होता है, ये बुद्धिहीन होता है, माइंडलेस होता है, इसमें खुद की सोच नहीं होती है। दूसरी सीमा हमने क्या देखा कि ये एक्सपेंसिव होता है, खर्चीला होता है।
तीसरी विशेषता क्या है? वायरस का खतरा। बिल्कुल, इसमें आए दिन कोई ना कोई वायरस का खतरा बना हुआ होता है, तो ये इसकी तीसरी सीमा है, जिसका ना हमारे ऊपर भी बहुत बुरा असर पड़ता है, हमारे ब्रेन पर, हमारे मानसिक विकास पर इसका बुरा असर देखने को मिलता है, क्योंकि इसका रेडिएशन भी क्या होता है, बहुत ज्यादा अधिक होता है। कंप्यूटर में वायरस का खतरा बना रहता है जो सूचना और निर्देशों को दूषित या समाप्त कर सकता है। ये वायरस कंप्यूटर की भंडारण क्षमता को भी क्या करते हैं, इफेक्ट करते हैं या प्रभावित करते हैं। हालांकि एंटीवायरस सॉफ्टवेयर का प्रयोग कर इससे बचा जा सकता है। निश्चित सी बात है कि जहां समस्या होगी उसका समाधान भी होगा, लेकिन यहाँ पर बात क्या आती है, वायरस का खतरा का। वायरस का खतरा एक नॉर्मल ह्यूमन को भी होता है। आप देखते होंगे आए दिन कोई ना कोई वायरस होता है। जैसे आप आपने पूरा फेस किया है कोरोना वायरस, तो कोरोना वायरस कितना खतरनाक था, लेकिन क्या कह सकते हैं, इंड में हमें उसका वैक्सीन मिल गया। वैसे ही हमारे कंप्यूटर में आए दिन कोई ना कोई वायरस होता है, भले ही इसका एक एंटीवायरस होता है जो इसे क्या करता है, खत्म करने का प्रयास करता है, लेकिन इसमें हमेशा वायरस का खतरा बना होता है। अगर आप कुछ अनएक्सपेक्टेड ऐप्स लेते हैं जो आपके यूजलेस हों और काम के नहीं होते हैं, तो उनमें ज़्यादा खतरा होता है, हमें जिनके बारे में जानकारी नहीं होती है, तो इन सब से क्या होता है, वायरस का खतरा होता है। चौथी क्वालिटी क्या है, चौथी जो सीमा है इसकी क्या है, विद्युत पर निर्भरता। बिना इलेक्ट्रिसिटी के ये काम नहीं कर सकता है। बड़ी बड़ी फैक्ट्रियों में जो मशीन से काम हो रहे हैं ना, अगर एक दिन के लिए आपका क्या हो जाए, इलेक्ट्रिसिटी को बंद कर दिया जाए, ऑफ कर दिया जाए, तो सारे काम रुक जाएंगे, वो ठप हो जाएंगे। तो ये इसकी सबसे बड़ी कमी है, ये इसकी सीमा है। कंप्यूटर अपने कार्य के लिए विद्युत पर निर्भर करता है तथा इसके अभाव में कोई भी कार्य संपन्न कर पाने में सक्षम नहीं होता है। कुल मिला के वही बात है कि विद्युत पर इतना ज्यादा डिपेंडेंट है कि ये किसी भी काम को बिना विद्युत के नहीं कर सकता है। अगर इसे क्या करना है, चार्ज करना है, इसे बैटरी चाहिए तो वो भी विद्युत के जरिए चाहिए। अगर इसे काम करना है, वर्क करना है, तो उसके लिए भी इलेक्ट्रिसिटी चाहिए। अगर ये कोई काम को क्या कर रहा है, अगर हम इसे कोई सूचना दे रहे हैं तो उसमें प्रॉपर क्या होनी चाहिए, बैटरी होनी चाहिए। तो ये सब क्या है, बिना इलेक्ट्रिसिटी के हम इसका काम नहीं कर सकते। अभी भी अगर आप मुझे डिजिटल बोर्ड में देख रहे हैं, अगर अभी क्या हो जाए, लाइट ऑफ हो जाए, इलेक्ट्रिसिटी ना हो, तो क्या आप देख सकते हैं इस डिजिटल क्लास को? नहीं देख सकते। तो इसकी क्या है, एक बहुत बड़ी कमी है। देखिए नेक्स्ट जो है आपका वो क्या है, कंप्यूटर के अनुप्रयोग। कंप्यूटर का अनुप्रयोग हमें प्राचीन काल से लेकर वर्तमान तक देखने को मिल रहा है और इसका जो उपयोग है वो व्यापक स्तर में देखने को मिल रहा है। कैसे देखिए, जब प्राचीन काल में थे तो हमारी जरूरतें कम थी। प्राचीन काल में हम अबेकस, अबेकस भी एक प्रकार का क्या है, कंप्यूटर है। तो अबेकस में क्या होता था, सिर्फ गणना किया जाता था, वो गणना तक ही सीमित था, क्योंकि हमारा जो जरूरत था वो भी क्या था, सीमित था। लेकिन अब हमारी जरूरतें क्या हो चुकी हैं, बहुत ज्यादा बढ़ चुकी हैं, इसीलिए कंप्यूटर का जो अनुप्रयोग है वो भी हमें देखने को मिल रहा है। तो इधर ध्यान दीजिएगा कि कंप्यूटर का प्रयोग विभिन्न क्षेत्रों में किया जा रहा है। वर्तमान में शायद ही कोई ऐसा क्षेत्र होगा जहां कंप्यूटर का प्रयोग नहीं किया जा रहा है। निम्नलिखित क्षेत्रों में कंप्यूटर का विभिन्न अनुप्रयोग किया जा रहा है। कहने का मतलब ये है कि कुछ क्षेत्र हैं जिसे आपको देखने को मिलेगा, जैसे आपको इंजीनियरिंग फील्ड में देखने को मिलेगा, आपको कहाँ देखने को मिलेगा, आपको एजुकेशन में मिलेगा, अंतरिक्ष में देखने को मिलेगा, आपको हॉस्पिटल्स में देखने को मिलेगा, हर जगह फिल्म इंडस्ट्रीज में देखने को मिलेगा, रेलवे स्टेशन में देखने को मिलेगा, तो ये सब क्या होटल्स में देखने को मिलेगा। तो कंप्यूटर का उपयोग हमें हर जगह देखने को मिल रहा है। चलिए, पहला जो उपयोग है कंप्यूटर कहाँ उपयोग होता है, अगर हम अब इसके कार्य के आधार पर इसके उपयोग देखें तो पहला क्या करता है, ये डाटा प्रोसेसिंग का काम करता है। ठीक है, हमने जो हम जो देखे अभी क्या देखे, हम हॉस्पिटल देखे, इंजीनियरिंग के फील्ड में देखे, एजुकेशन में देख रहे हैं, हम अंतरिक्ष में देख रहे हैं, तो ये क्या हो गया, क्षेत्र हो गया। लेकिन अगर हम इसके कार्य के आधार पर देखें तो जो हमारा कंप्यूटर का अनुप्रयोग है वो किस पे हो रहा है, डाटा प्रोसेसिंग के लिए हो रहा है। कैसे, अब देखिए, बड़े और विशाल सांख्यिकी डाटा से सूचना तैयार करने में कंप्यूटर का प्रयोग किया जा रहा है। जैसे आपका जनगणना हो तो ये क्या होता है, इसका विश्लेषण करने के लिए, परीक्षा का परिणाम जानने के लिए, तो इन सब का क्या किया जा रहा है, प्रयोग किया जा रहा है। कंप्यूटर को क्या, कंप्यूटर क्या करता है, डाटा प्रोसेसिंग का भी कार्य करता है। डाटा प्रोसेसिंग के थ्रू क्या करता है, वो जानकारी को इकट्ठा करता है, चाहे वो जनगणना करना हो या किसी एग्जाम का रिजल्ट जानना हो या इसके अतिरिक्त कोई सा भी काम हो जिसके थ्रू डाटा प्रोसेसिंग हो, तो इसमें क्या करता है, कंप्यूटर विशेष भूमिका अदा करता है। अगला जो काम है कंप्यूटर का वो क्या है, सूचनाओं का आदान प्रदान करना। कैसे कि आप देखिए इंटरनेट के थ्रू क्या करते हैं, आप व्हाट्सएप के जरिए, फेसबुक के जरिए, ट्विटर के जरिए, इंस्टाग्राम के जरिए, मेल के जरिए, टेलीग्राम के जरिए जितने भी आप क्या कर रहे हैं, इन सब ऐप के माध्यम से क्या कर रहे हैं, सूचना का आदान प्रदान कर रहे हैं, आप कम्युनिकेशन कर रहे हैं। तो इसमें भी क्या करता है कंप्यूटर, अपनी विशेष भूमिका अदा करता है। भंडारण की विभिन्न पद्धतियों के विकास और कम स्थान धरने के सॉरी घेरने के कारण ये सूचनाओं के आदान प्रदान को क्या करता है, बेहतर माध्यम से साबित करता है। कुल मिला के कि जो हमारा इंटरनेट का जो विकास है ना, इसने सूचना को क्या कर दिया है, राजमार्ग बना दिया है। मतलब इंटर के विकास ने ही क्या कर दिया है, कंप्यूटर को एक सूचना का राजमार्ग बना दिया है। ये भी कह सकते हैं कि अगर शायद इंटरनेट ना होता तो हमारा कंप्यूटर कभी अस्तित्व देखने को नहीं मिलता। ये दोनों आपस में क्या हुए हैं, जुड़े हुए हैं। इसी के माध्यम से, इंटरनेट के माध्यम से ही ये क्या है, हमारे सूचना का राजमार्ग है। कौन? आपका कंप्यूटर। इंफॉर्मेशन ऑफ हाईवे, यहाँ से सवाल बनता है, इंफॉर्मेशन ऑफ हाईवे किसे कहा गया है, तो कंप्यूटर को ही इंटर इंफॉर्मेशन ऑफ हाईवे कहा गया है। क्यों? क्योंकि ये सूचनाओं का आदान प्रदान करता है। अगला जो क्षेत्र है वो आपका शिक्षा में है। बिल्कुल आप देखते होंगे कि अब पढ़ाई जो पुरानी पद्धति से होती थी वो अब पुरानी पद्धति से निकलकर किस में आ रही है, नई पद्धति में आ रही है। तो कंप्यूटर का क्या है, शिक्षा के क्षेत्र में अपना विशेष योगदान है। आप घर बैठे बैठे क्या कर सकते हैं, चीजों को आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं। आप यूट्यूब के थ्रू, आप किसी एप्लीकेशन के थ्रू, आप क्या कर रहे हैं, साक्षात बैठ के चीजों को देख भी पा रहे हैं और सुन पा रहे हैं। तो कंप्यूटर का इसमें क्या है, एजुकेशन में एक विशेष योगदान है, एक अलग ही क्या है इसका पहचान है। चलिए अब इधर ध्यान दीजिएगा, मल्टीमीडिया, मल्टीमीडिया के विकास और कंप्यूटर आधारित शिक्षा ने इसे विद्यार्थियों के लिए क्या बना दिया है, उपयोगी बना दिया है। Digital library, digital library means क्या, कि डिजिटल लाइब्रेरी मीन्स कि अगर आपको देखिए कोई चीजें क्या होती हैं, घर बैठे बैठे पीडीएफ के थ्रू प्रोवाइड कराया जा रहा है, क्लासेस आपको क्या मिल जा रहे हैं, ऑनलाइन मिल जा रहे हैं। तो ये क्या है, आपका डिजिटल लाइब्रेरी है। आपको बुक्स पूरे मिल जाते हैं एक सॉफ्ट कॉपी के रूप में। तो ये आपके क्या है, डिजिटल लाइब्रेरी है, जो किसके कारण पॉसिबल हो पा रहा है, आपके कंप्यूटर के कारण। अगला देखेंगे, ये तो हो गया एजुकेशन। हम नेक्स्ट देखेंगे वैज्ञानिक अनुसंधान। मैंने आपको बताया था कि रिसर्च हो रहा है, आपके अंतरिक्ष में जो सैटेलाइट को भेजने का काम हो गया, ये सब आप किसके थ्रू कर रहे हैं, आप कंप्यूटर के थ्रू कर रहे हैं। तो नेक्स्ट जो इसका वर्क है वो किसमें आपका वैज्ञानिक अनुसंधान, साइंटिफिक रिसर्च में है। जितने भी रिसर्च हो रहे हैं वो किसके कारण इतने इजी हो जा रहे हैं, आपके कंप्यूटर के कारण।
तो विज्ञान के अनेक जटिल रहस्यों को सुलझाने में, अब देखिए कितनी बड़ी बात यहाँ पर है कि विज्ञान में अनेक ऐसे क्या है रहस्य हैं, जैसे आप ब्लैक होल के बारे में जान पाए हैं, आप क्या जान पा रहे हैं, आप अपने गैलेक्सी के बारे में जान पाए हैं, आप अपने पूरे सोलर सिस्टम के बारे में जान पा रहे हैं, आप प्लैनेट्स के बारे में जान पा रहे हैं, आप सैटेलाइट्स के बारे में जान पा रहे हैं, आप अपने जो पड़ोसी ग्रह हैं उनके बारे में जान पा रहे हैं। तो किसके कारण ये सब पॉसिबल हो पा रहा है? आपके कंप्यूटर के कारण ही ये आपका पॉसिबल हो पा रहा है। तो कंप्यूटर के जरिए या कंप्यूटर की सहायता के माध्यम से ही कंप्यूटर में क्या किया जा रहा है, ये सब चीजों का आकलन किया जा रहा है। यहाँ ध्यान दीजिएगा कि कंप्यूटर में परिस्थितियों का उचित आकलन भी संभव हो पाता है। आपकी जैसी भी परिस्थिति होगी, कंप्यूटर क्या करेगा, आपको उस सारे सवाल के जवाब जरूर देगा। तो ये कंप्यूटर की क्या है, एक अलग ही उपयोगिता है। तो ये हमारा वैज्ञानिक अनुसंधान में बहुत मदद करता है। और कहाँ देखने को मिलता है? रेलवे और वायुयान आरक्षण में मिलता है। कैसे? कि आप देखिए रेलवे में आप घर बैठे-बैठे क्या करते हैं, ऑनलाइन टिकट बुक करते हैं। आपका ट्रेन कहाँ पर है, उसका लोकेशन कहाँ है, कैसा है, वो आप करते हैं। आप सीट क्या कर सकते हैं, रिजर्व कर सकते हैं। तो किसके माध्यम से? कंप्यूटर के माध्यम से। कंप्यूटर की सहायता से किसी भी स्थान से अन्य स्थानों के रेलवे और वायुयान के टिकट लिए जा सकते हैं तथा इसमें गलती की संभावना बिल्कुल भी नहीं होती है। क्या होती है? नगण्य होती है, मतलब जीरो नहीं होती है इसमें गलती है। तो ये कंप्यूटर में क्या होता है, हमने एक कंप्यूटर की विशेषता देखा था ना कि ये क्या होता है, त्रुटि रहित होता है, इससे मिस्टेक्स नहीं होती है। तो ये क्या होता है, इसके जरिए आप क्या करते हैं, रेलवे और वायुयान में आप रिजर्व कर सकते हैं, रिजर्वेशन कर सकते हैं। अगली जो क्वालिटी है बैंक। बैंक में जो इतने स्पीड से काम हो रहा है, आप एटीएम, एटीएम के थ्रू क्या करते हैं, आप पैसे निकालते हैं। तो ये अपना जो कंप्यूटर है वो बैंक में भी क्या कर रहा है, अपना भूमिका अदा कर रहे हैं। कंप्यूटर के अनुप्रयोग ने बैंकिंग क्षेत्र में क्या करती है, क्रांति ला दी है। मतलब सारे काम बहुत तेजी से हो रहे हैं। एटीएम, एटीएम का फुल फॉर्म क्या होता है, ऑटोमेटिक टेलर मशीन। तथा ऑनलाइन बैंकिंग, चेक के भुगतान आप देखते हैं, आप स्कैन करते हैं, आप फोन पे, गूगल पे, पेटीएम, ये सब किसके थ्रू हो पा रहा है, आपके कंप्यूटर के थ्रू ही हो पा रहा है। अगर आपके पास कैश नहीं है तो आप ऑनलाइन चीजों को क्या कर सकते हैं, पे करके उसे प्रोवाइड कर सकते हैं। चेक के भुगतान हो, एसीएस हो, रुपया गिनना हो, रुपए भी किसके माध्यम से आप देखते होंगे फटाफट रुपए किससे गिना जाता है, मशीन गिनता है। पैसे भी बाहर आते हैं तो मशीन के थ्रू आते हैं। पासबुक में एंट्री ऑटोमेटिक होता है, अगर आप डाल देंगे उसे तो ऑटोमेटिक उसमें क्या होने लगता है, एंट्री होने लगता है। तो ये सब क्या हो रहा है, कंप्यूटर के प्रयोग के माध्यम से हो रहा है, जिसने बैंक के काम को क्या कर दिया है, इजी बना दिया है।
चिकित्सा, आप देखते होंगे एक्सरे से लेके सोनोग्राफी से लेके हर चीज किसके माध्यम से हो रहा है, आपका कंप्यूटर के माध्यम से हो रहा है। आप देखते होंगे हार्ट बीट वगैरह चेक हो रहा है कंप्यूटर के माध्यम से। अगर कोई व्यक्ति क्या है मृत्यु की सैया पर लेटा तो इसमें एक, एक मशीन होता है जो ये दर्शाता है कि व्यक्ति का सांस चल रहा है। जब ये ऐसे होने लगता है तो व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है। तो ये सब किसके थ्रू हमें देखने को मिल रहा है, आपके कंप्यूटर के थ्रू देखने को मिल रहा है। अगर कोई बच्चा माता के गर्भ में है तो वो कैसा दिख रहा है, अभी उसकी परिस्थिति कैसा है, इसके माध्यम से हम क्या करते हैं कि बच्चे में कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, किसी प्रकार के उसके हाथ पैर या मस्तिष्क में या शरीर में कुछ भी दिक्कत है तो हमें क्या होता है उसके थ्रू पता चल जाता है। तो ये कंप्यूटर क्या है, अपने आप में एक क्रांति है जिसने क्या कर दिया है, पूरे जगह अपना क्या कर दिया है, व्यापीकरण कर दिया है और अपने जितने भी काम है मानव के उसको क्या कर दिया है, सरल बना दिया है। शरीर के अंदर के रोगों का पता लगाने, देखिए कितनी अच्छी बात की कि आपको जो भी प्रॉब्लम हो रही है वो किससे पता चल रहा है, आपको कंप्यूटर से पता चल रहा है। उनका विश्लेषण करने और निदान में कंप्यूटर का विस्तृत प्रयोग हो रहा है। सीटी स्कैन, अल्ट्रासाउंड, एक्सरे तथा विभिन्न जांच में कंप्यूटर का प्रयोग हो रहा है। रक्षा डिफेंस में, डिफेंस के थ्रू कौन सा कंट्री क्या कर रहा है, जासूसी कर रहा है, कौन सा मिसाइल दागने वाला है, तो ये सब किससे हो रहा है, आपका कंप्यूटर के थ्रू हमें पता चल रहा है। आप अपने रक्षा अनुसंधान में इसका प्रयोग करते हैं, वायुयान पे क्या करते हैं, नियंत्रण करते हैं, मिसाइल आदि में क्या होता है, कंप्यूटर का प्रयोग हो रहा है। जितने भी बड़े-बड़े मिसाइल बन रहे हैं ये सब किसके थ्रू बन रहे हैं आपके, और इवन जो एक्सपेरिमेंट भी हो रहा है, जो रिसर्च भी हो रहा है, वो किसके थ्रू हो रहा है, आपके कंप्यूटर के थ्रू हो रहा है। अगली जो है वो अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी, आपकी स्पेस टेक्नोलॉजी में भी हमें देखने को मिल रहा है कि कंप्यूटर की तीव्र गणना क्षमता के कारण ही ग्रहों, उपग्रहों, अंतरिक्ष ना घटनाओं का सूक्ष्म अध्ययन किया जा रहा है। अब आप देख सकते हैं मौसम का भी ज्ञान किसके माध्यम से हो जा रहा है, आप पल भर में जान जाते हैं कि कैसा मौसम है, जलवायु कैसा है, कहीं कोई उपग्रह खतरा तो नहीं करने वाला है, या कोई आप टूटता तारा जिसे बोलते हैं, कोई सा ग्रह आपस में टकरा तो नहीं रहा है। तो आप देख रहे हैं सब आपस में अंतरिक्ष में जो भी क्या हो रही है, गतिविधियां हो रही हैं, तो वो सब आप क्या कर रहे हैं, साक्षात देख पा रहे हैं। आप देख रहे होंगे मंगलयान वगैरह, ये सब अभियान कैसे सक्सेस हुआ, तो ये कंप्यूटर के थ्रू ही सक्सेस हुआ है। तो हर जगह हमें कंप्यूटर, आप जितना भी विशाल काम देख रहे हैं ना, जो अपने आप में यूनिक है, अद्भुत है, वो सब जगह हमें कहाँ दिखाई देता है, आपका कंप्यूटर दिखाई देता है।
कम्युनिकेशन, ये हमने विशेषताएं में भी देखा था कि कंप्यूटर कम्युनिकेशन में भी अपना विशेष योगदान दे रहा है। आधुनिक संचार व्यवस्था कंप्यूटर के प्रयोग के बिना संभव नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता? आप फोन में एक दूसरे से बात कर रहे हैं, आप मैसेज के थ्रू एक दूसरे से बात कर रहे हैं, आप एक दूसरे को मेल भेज रहे हैं, सेकेंडों में ही आपकी बात सामने वाले पास पहुंच जा रही है। सेकेंड तो बहुत कम है, तुरंत, उससे भी कम समय में क्या हो रही है, आपकी बात सामने वाले पास पहुंच जा रही है। तो किसके माध्यम से? आपके कंप्यूटर के माध्यम से, क्योंकि कंप्यूटर ने ही क्या किया, आपके कम्युनिकेशन को बहुत ज्यादा सरल बना दिया है। अगला जो है वो उद्योग व व्यापार। इतने बड़ी बड़ी जो इंडस्ट्रीज हैं, कंपनियां हैं, आपके क्या कह सकते हैं, इंस्टीट्यूट हैं, इवन प्रशासनिक क्षेत्र में भी कंप्यूटर का उपयोग हो रहा है, तभी तो काम इतना फटाफट हो रहा है। अच्छा, अभी बीच में आया भी था आपका पेपरलेस, पेपरलेस आपका क्या आया था, इकोनॉमिक सर्वे आया था। तो ये सब किसके थ्रू हो रहा है? आपके कंप्यूटर के थ्रू हो रहा है। कंप्यूटर को इसीलिए तो प्रगति का क्या कहा गया है, दोस्त कहा गया है, क्योंकि अगर पेपर नहीं भी होगा तो ये सारे काम आपको क्या करेगा, सॉफ्टवेयर के थ्रू या कह सकते हैं सॉफ्ट कॉपी के थ्रू आपको प्रोवाइड कराएगा। आप मॉनिटर में चीजों को देख सकेंगे, अपने स्क्रीन पर देख सकेंगे। मनोरंजन, आप टीवी सीरियल, मूवीज, आप वेब सीरीज, ये सब किसके माध्यम से देख सकते हैं? कंप्यूटर के माध्यम से। पहले क्या चलता था, चलचित्र चलता था, फिर जैसे जैसे इसका डेवलपमेंट होता गया हम उसे उतने ही बेस्ट वे पर देखने लग गए, साक्षात देखने लग गए चीजों को। आप सिनेमा देखते हैं, आप टेलीविजन के कार्यक्रम देखते हैं, वीडियो गेम वगैरह खेलते हैं, तो आपसे क्या हो रहा है, आपका मनोरंजन हो रहा है, इंटरटेनमेंट हो रहा है, तो किसके माध्यम से? आपके कंप्यूटर के माध्यम से। आप कहीं घूमना जाना चाहते हैं लेकिन आप नहीं जा पा रहे हैं, तो आप क्या कर रहे हैं, उस जगह के बारे में पूरा देख रहे हैं साक्षात कि वो जगह कैसा है, उसकी क्वालिटीज कैसी है, पूरे इमेज के थ्रू देख पा रहे हैं। तो ये सब किसके थ्रू हो रहा है? आपके कंप्यूटर के। और क्या है कि मनोरंजन को क्या किया इसने, उत्तम साधन बना दिया। किसने? आपके कंप्यूटर ने। पब्लिकेशंस, जो भी आप देखते होंगे प्रकाशन जो हो रहा है, बुक्स वगैरह छप रहे हैं, प्रिंटर का पूरा काम हो रहा है, तो किसके माध्यम से हो रहा है? आपके एक कंप्यूटर के माध्यम से हो रहा है। प्रकाशन और छपाई में कंप्यूटर का प्रयोग इसे सुविधाजनक तथा आकर्षक बनाता है। आप देखते होंगे कि आप थ्योरी लिख रहे हैं, ठीक है, जो भी पा रहे हैं लिख रहे हैं, लेकिन अगर आप इसमें इमेज ऐड कर देते हैं तो वो चीज़ कितना प्यारा लगेगा, बहुत सुंदर लगेगा। तो ये क्या कर रहा है, आपके रेखा चित्र के माध्यम से आपका जो प्रकाशन है उसको क्या कर दे रहा है, बेहतर बना दे रहा है, सुंदर बना दे रहा है। साथ ही आप थ्योरी के माध्यम से उसको क्या कर रहे हैं, साक्षात देख रहे हैं, उस चित्र को देख रहे हैं, तो आपकी चीजें और ज्यादा क्लियर हो रही हैं।
देखिए आपके प्रशासन, मैंने आपको बताया कि प्रशासन में भी आप क्या करते हैं, अब इधर ध्यान दीजिएगा कि प्रशासन में पारदर्श पारदर्शिता लाने का काम किसने किया है, कंप्यूटर ने किया है। कि सरकार कैसा काम कर रहा है, वहाँ किस तरह के काम हो रहे हैं, कितना काम आगे बढ़ा, क्या काम बाकी है। तो आप क्या कर रहे हैं, न्यूज़पेपर के थ्रू आप ऑनलाइन हर चीज को क्या कर रहे हैं, क्योंकि आप देख पा रहे हैं, समझ पा रहे हैं, तो इसमें सबसे बड़ा भूमिका किसका है, आपके कंप्यूटर का है। तभी तो आप प्रशासन के कार्यों को भी समझ पा रहे हैं। सरकार के कार्यों को जनता तक पहुंचाने का काम भी कौन कर रहा है, आपका कंप्यूटर कर रहा है। मीडिया, मीडिया के थ्रू, मीडिया किस पे डिपेंड है, आपके कंप्यूटर पे थ्रू है, कंप्यूटर पे डिपेंडेड है, क्योंकि मीडिया ही आपको क्या कर रही है, इन सब तक पहुंचने का कार्य करती है। और मीडिया आप पे किस पे डिपेंड है, आपके कंप्यूटर पे। तो विभिन्न प्रशासनिक तंत्रों में बेहतर तालमेल के लिए ई प्रशासन मतलब ई गवर्नेंस का, इलेक्ट्रॉनिक गवर्नेंस का क्या किया जा रहा है उपयोग, कंप्यूटर की सहायता से ही संभव हो पा रहा है। तो ये क्या है आपका लास्ट, हमने देखा प्रशासन में इसकी विशेष भूमिका है। आपका लास्ट है क्या, डिजिटल पुस्तकालय या डिजिटल लाइब्रेरी। तो जो हमारा कंप्यूटर का प्रयोग है वो इन सब तक सीमित नहीं है, बल्कि हमारे डिजिटल लाइब्रेरी तक है। क्यों है? क्योंकि आप ऑनलाइन वीडियो को देख पा रहे हैं, सुन पा रहे हैं, आप इवन बोल भी पा रहे हैं, आप क्या कर सकते हैं, ऑनलाइन फॉर्म में लिख भी सकते हैं, आपको पीडीएफ मिल रहा है, वो सारी चीज़ें आपको जो आपको कागज़ पे प्रोवाइड नहीं हो रही है वो सारी चीज़ें आपको एक सॉफ्ट कॉपी के रूप में मिल जा रहा है। तो ये सब क्या है, आपको डिजिटल लाइब्रेरी प्रोवाइड करा रहा है। पुस्तकों को अंकी स्वरूप प्रदान कर उन्हें अत्यंत कम स्थान में अधिक समय के लिए सुरक्षित रखा जा सकता है। आप पेन ड्राइव में चीज़ों को सुरक्षित रखते हैं, आप कंप्यूटर में चीज़ों को सुरक्षित रखते हैं, मतलब ये सब डाटा है आपके, तो आप क्या करते हैं, कंप्यूटर में इन्हें सेफ रख पाते हैं, वो भी कम स्पेस में और कम वर्ड्स में। और अगर आपको कोई चीज़ जानना हो, सर्च करना हो, तो आप तुरंत क्या करते हैं, उसे गूगल करते हैं। तो ये सब किसके कारण पॉसिबल हो पा रहा है, आपके डिजिटल लाइब्रेरी। और ये डिजिटल लाइब्रेरी क्यों है, क्योंकि कंप्यूटर है। आजकल शायद ही कोई ऐसा क्षेत्र होगा जिसमें कंप्यूटर का प्रयोग नहीं किया जा रहा है। पर्यावरण, पुस्तकालय, यातायात, पुलिस प्रशासन, मौसम विज्ञान, संगीत, चित्रकला, ज्योतिष, इंजीनियरिंग। आजकल ऑनलाइन ज्योतिष लोग आपका बता रहे हैं कि आपका भविष्य कैसा होगा, वर्तमान कैसा है, पास्ट कैसा था। तो इसमें भी आप देख रहे हैं एस्ट्रोलॉजर वगैरह, आप अभी एडवर्टाइजमेंट आप देखते होंगे एस्ट्रोलॉजर वगैरह दिख रहे हैं। सब किसके कारण पॉसिबल हो रहा है, आपके कंप्यूटर के कारण पॉसिबल हो रहा है। तो ये सब अनेक क्षेत्रों में हमें कंप्यूटर का प्रयोग देखने को मिल रहा है। तो ये हमारा हो गया, हमने आज देखा कंप्यूटर की विशेषताएं, कंप्यूटर की सीमाएं और कंप्यूटर का अनुप्रयोग। तो आज के लिए इतना ही। इससे संबंधित जो भी सवाल होंगे हम उसे भी करते चलेंगे। आज के लिए इतना ही। Thank you.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम COCO.